दोस्तों नमस्कार। आज हम बीए अपनी जो CTET का एग्ज़ाम हुआ था उसका जो फर्स्ट लेवल का पेपर है मैं उसको सॉल्व करवा रहा हूँ। टाइम नहीं था, अभी जस्ट जयपुर पहुँचा और उसके बाद भी मुझे लगा कि आपको हल करवाना चाहिए। और सी लेवल सेकंड का पेपर भी मैंने देख लिया है, बहुत ईजी पेपर आए हैं और दोनों पेपर ईजी तो मैं नहीं कहूँगा, बट जिसने अवनी मनोविज्ञान पढ़ी है उसके लिए बहुत ईजी है, क्योंकि अपनी किताब में से हर एक चीज़ आई है। मुझे लगता नहीं कि अब अवनी मनोविज्ञान और ऑब्जेक्टिव वाला जो अपना एडिशन है वो बहुत उपयोगी है CTET जैसे एग्जाम के लिए। तो जिसने दोनों एडिशन देखे हैं मुझे लगता है कि उसके 28 से 29, और बहुत सारे बच्चों के मेरे पास मैसेज आए हैं कि सर हमारे 30 सही हैं, 29 सही हैं। ये अपने आप में मेरे लिए बहुत प्राउडेबल बात है कि आप बहुत कम तैयारी आप लोगों ने की। बहुत से बच्चों ने तो कहा सर हमने अभी 3-4 दिन पहले जो आपने मुख्य बिंदु बताए वही देखे और लगातार वहीं से प्रश्न आए। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और सबसे बड़ी बात यही याद रखना कि एग्ज़ाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फियर नहीं होना चाहिए। तो डर, बिना डर के आपको जो है एग्ज़ाम देना है, और चाहे वो CTET एग्ज़ाम हो, चाहे वो REET का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, यदि डर नहीं है, उत्तेजना है तो आप जीत जाओगे। उत्तेजना ज़रूर होनी चाहिए लेकिन डर नहीं होना चाहिए। डर के माध्यम से जो है वो आप किसी भी एग्ज़ाम में डाउन हो सकते हैं। तो याद रखना REET में भी यही परफॉर्मेंस आपको बरकरार रखनी है। चलो जल्दी से हम देखते हैं, ज़्यादा मैं इसमें समझाऊंगा नहीं क्योंकि थोड़ा वक्त मेरे पास भी कम है और जल्दी जल्दी अपने इसके आंसर देखेंगे। देखिए पहला प्रश्न है, which of the following belief is good for learning. अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सी जो धारणा है वो उपयुक्त है? तो बहुत सिंपल सा प्रश्न है। असफलता अनियंत्रित है, नेगेटिव हो गया। योग्यता एबिलिटी इज इम्प्रूवेबल, योग्यता सुधार सकते हैं, जो हम ये कमियां हैं उनमें हम सुधार कर सकते हैं, योग्यता को हम बढ़ा सकते हैं। तो ये लर्निंग यही है कि लर्निंग आपकी जो कम चीज़ें हैं आपकी उनको बहुत उच्चतम स्तर पे आप ले जा सकते हो। योग्यता अटल, एबिलिटीज़ फिक्स्ड कभी भी नहीं है ऐसा, अधिगम कभी भी नहीं मानता है कि अटल है, परिवर्तन होता रहता है, प्रयासों से कोई फर्क नहीं पड़ता, निश्चित रूप से प्रयास से, अभिप्रेरणा से, कार्यों से फर्क पड़ता है। तो यहाँ बेस्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ बेस्ट आंसर हो जाएगा योग्यता सुधार ये है, ये उत्तर एकदम से सही हो जाएगा। तो बहुत पॉजिटिव सा आंसर था, इसको देख लीजिएगा। दूसरा प्रश्न हम चर्चा कर रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों की संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है? The conceptual understanding among the student to likely to improve in the setting which emphasis on. तो बहुत पॉजिटिव सा उत्तर है। कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों की जो एक प्रकार से अंडरस्टैंडिंग, जो कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है उसको जो बढ़ाएगी, तो कौन सी बढ़ाएगी? अन्वेषण और संवाद, इंक्वायरी और डायलॉग्स निश्चित रूप से पॉजिटिव है। प्रतिस्पर्धा आधारित प्रतिस्पर्धाएं, प्रतिस्पर्धाएं कभी भी अच्छी नहीं होती, याद रखना। सहयोग आधारित प्रतिस्पर्धा सही होती है, लेकिन प्रतिस्पर्धा केवल नेगेटिव होती है। पाठ्य पुस्तक केंद्रित शिक्षा शास्त्र कभी भी अच्छा नहीं माना जाएगा। यदि बाल केंद्रित होता तो मान लेते अपन। बारंबार परीक्षाएं, तो बारंबार परीक्षाएं भी जो है बच्चे में कुंठा पैदा करती हैं, उसमें बोर पैदा करती हैं। तो बेस्ट जो संकल्पनात्मक समझ है उसके लिए कौन सा उत्तर हो जाएगा यहाँ? इन्वेस्टिगेशन। बच्चा खुद करके सीखे, बच्चा वाद विवाद करे, अंतःक्रियाएं करे। तो यहाँ बेस्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? अन्वेषण और संवाद।
बहुत ईजी से समझो ना, हमेशा पेपर को कभी भी दिमाग में डर नहीं पैदा करना है, आराम से बिना भय के यदि आप आंसर करते हैं तो आप बहुत बेटर कर सकते हैं। तीसरा प्रश्न हम लोग देख रहे हैं, it is difficult for children to learn when, बच्चे को सीखने में कठिनाई होती है जब, तो कठिनाई कब होगी? विषय वस्तु को बहुरूपों में प्रस्तुत किया जाएगा, अ, सही है, अ, सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाएगी जो आंतरिक रूप से विपरीत हो, अधिगम सामाजिक संदर्भ में हो। देखो अधिगम सामाजिक संदर्भ में हो तो कठिनाई नहीं होगी, उसके लिए बहुत फायदा होगा। वे आंतरिक रूप से विपरीत हो तो भी बहुत पॉजिटिवली उसके लिए होगा। और सूचना जब अलग अलग टुकड़ों में, information is presented in disconnected chunks, मतलब डिस्कनेक्टेड मतलब अलग अलग टुकड़े में जब अपन कोरिलेटेड उस चीज़ को नहीं करेंगे तो बच्चे को लगेगा कि यार क्या हो क्या रहा है। जब वो चीज़ रिलेटेड होगी, कोई चीज़ सामने आएगी तो वो आप बहुत जल्दी समझ जाओगे। तो कठिनाई कब होगी? बहुरूपों में प्रस्तुत करना अच्छा है, मल्टीप्लाई मतलब अलग-अलग तरीके से मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, अलग-अलग उदाहरण देके पढ़ा रहा हूँ तो पॉजिटिव है। लेकिन जब मैं सूचनाओं को टुकड़ों में बांट देता हूँ तो इसका मतलब जो होता है वो अच्छा नहीं होता। तो यहाँ आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, दो नंबर का जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गलत, क्योंकि सूचनाओं को हमें एकत्रित रूप में प्रस्तुत करना चाहिए। चौथा प्रश्न देख रहे हैं फटाफट हम, अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है। बहुत पॉजिटिव आंसर मैंने शुरुआत में आपको दिया था कि आपको बहुत पॉजिटिवली जो है वो उत्तर देना है। इसमें आप देखेंगे कि इसका क्या होगा, कोई उत्तेजना नहीं, कोई भय नहीं। उत्तेजना जरूरी याद रखना, भय तो नहीं होना चाहिए। उच्च उत्तेजना उच्च भय, तो उच्च हाई अराउजल हाई फियर होगा तो भी वो भी अच्छी अवस्था नहीं है। भय तो कभी भी नहीं होना चाहिए लर्निंग में, याद रखना। भय जब होगा, जैसे अभी फिलहाल REET के बच्चे डरे हुए हैं, तो डर जब पैदा होने लग जाता है तो आपकी लर्निंग कैपेसिटी वहाँ एकदम से कमज़ोर हो जाती है। निम्न उत्तेजना उच्च भय, ये भी भय कहीं भी नहीं होना चाहिए, याद रखना। संतुलित उत्तेजना कोई भय नहीं। तो सबसे बेस्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, संतुलित उत्तेजना। उत्तेजना जरूर होनी चाहिए लेकिन जो है भय किसी प्रकार का नहीं होना चाहिए। ये सबसे बेस्ट अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था हो जाएगी। तो चौथा आंसर इसका सही कर देंगे आप। आगे देखते हैं, पाँच नंबर का प्रश्न है, अधिगम का संरचनात्मक विचार ये सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में, बार बार मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ आपको, अधिगम टॉपिक बेस्ट टॉपिक है, बाल विकास बेस्ट टॉपिक है Psychology में, कंप्लीटली पूरे मनोविज्ञान में, ठीक है। तो इनको थोड़ा सा बहुत अच्छे से देखना है इन दोनों टॉपिक्स को आपको। तो इसके अंतर्गत हम बात कर रहे हैं अधिगम का संरचनात्मक विचार ये सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में बच्चे पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर हैं। देखो निर्मितवादी उपागम, संरचनावादी उपागम, ये बेस्ट टॉपिक है REET के लिए भी, CTET के लिए भी, हर राज्य स्तरीय पात्रता परीक्षा के लिए। और यहाँ से हर एग्जाम में एक से दो प्रश्न आते हैं। और इसमें लेव वाइगोत्स्की, इसमें जीन पियाजे, इसमें जेरोम ब्रूनर, ठीक है, इनके विचार आपको स्पेशली समझने हैं। तो बच्चे पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर रहते हैं, गलत है ये, पाठ्य पुस्तकों की वकालत नहीं करता है, विरोध करता है। बच्चों की कोई भूमिका नहीं होती, गलत है, क्योंकि पूरा संरचनात्मक अधिगम बाल केंद्रित होता है। बच्चे पूर्ण रूप से वयस्कों पर निर्भर करते हैं, गलत बात है। इसमें कंप्लीटली जो है बच्चा अपने अनुसार कार्य करता है, अपने अनुसार ज्ञान का निर्माण करता है। बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं। आप किताब में देख लीजिएगा, निर्मितवादी उपागम की प्रमुख विशेषताओं में मैंने सेम लाइन लिख रखी है कि ज्ञान जो है इसमें सक्रिय रूप से बच्चा ज्ञान का निर्माण करता है, बच्चे खुद एक्टिव रहकर सीखते हैं, खुद अपने पूर्व ज्ञान से तुलना करके सीखते हैं। तो बेस्ट आंसर क्या हो जाएगा, बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं।
पाँच नंबर का, छः नंबर का प्रश्न देखिए, एक कार्य के दौरान साइना स्वयं से बात कर रही है, वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन और सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक, देखिए व्यक्तिगत वार्ता की बात किसने की है, वाइगोत्स्की ने। वाइगोत्स्की जब भी आए तो तीन चार बातें वाइगोत्स्की की, भाषा के ऊपर विचार, सामाजिक निर्मितवाद के विचार, संस्कृति संबंधी विचार, ठीक है। और सामाजिक निर्मितवाद के अंतर्गत उनका जेडपीडी, वास्तविक विकास, संभावित विकास, इनको यदि कंप्लीटली आपने समझा दिया, मैंने पूरा का पूरा वीडियो यूट्यूब पे डाल रखा है वाइगोत्स्की। वाइगोत्स्की मैंने पहले भी कहा कि हर एग्जाम में आता है, तो ये समझिए। इसमें देखिए इसका क्या है, During the task, Saina is talking to her, herself about where to can process the task according to Lev Vygotsky. तो ये प्राइवेट जो स्पीच है यानी व्यक्तिगत जो वाक है वो क्या दर्शाता है, तो व्यक्तिगत वाक जो होता है बच्ची खुद से बात करती है, हमेशा याद रखना, इसमें मैंने किताब में भी डाल रखा है, स्वतः नियमन, ये क्या हो जाएगा, स्वनियमन, सेल्फ रेगुलेशन के लिए, तो ये याद रखना स्वनियमन इसका जो है वो आंसर हो जाएगा। तो व्यक्तिगत वार्ता की बात किसने की है, वाइगोत्स्की ने। तो खुद को अपने आप को नियमित करने के लिए कि मैं जो कर रही हूँ क्या सही कर रही हूँ, क्या उसमें कुछ जो हो रहा है वो मैं सही सोच रही हूँ, तो ये किसको जांचने के लिए करती है, वो खुद को जांचने के लिए कर रही है, तो ये क्या हो गया, सेल्फ रेगुलेशन के लिए हो गया। तो वाइगोत्स्की भी प्रश्न जरूर आएगा, वाइगोत्स्की पूरा पढ़ के जाना याद रखना, REET वाले बच्चे भी कह रहा हूँ। नेक्स्ट, मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए। मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए, इसमें देखेंगे पहला बिंदु है पुरस्कार वितरण हेतु उच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की पहचान प्राप्त करना, ये गलत है। हमें मतलब मूल्यांकन, एक अच्छा मूल्यांकन कभी भी इन चीज़ों पर बल नहीं देगा। दूसरा, विद्यार्थियों को नामांकित, लेबलिंग ऑफ स्टूडेंट्स नामांकित करना, ये एक सामान्य उद्देश्य है लेकिन मूल उद्देश्य नहीं है, याद रखना। यहाँ पर्सन की लैंग्वेज समझनी है, लक्ष्य होना चाहिए तो आपको बेस्ट आंसर सेलेक्ट करना है। नामांकित करना भी एक उद्देश्य हो सकता है, पहचान करना भी उद्देश्य हो सकता है। योग्यता आधारित समूह में विद्यार्थियों को विभाजित करना, ये भी एक इसका उद्देश्य जरूर है लेकिन ये मौलिक उद्देश्य नहीं है। और देखिए चौथा सबसे बेस्ट आंसर देखिए, विद्यार्थियों की ज़रूरतें और आवश्यकताओं की पहचान। मतलब मैं हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ आपको क्लास में, ऑफलाइन क्लासेज में भी बार बार मैंने चीज़ बोली है कि हमेशा याद रखना साइकोलॉजिकल एटीट्यूड रखो जब प्रश्न हल कर रहे हैं, पॉजिटिव एटीट्यूड रखो। चारों आंसर अपनी जगह सही है लेकिन यहाँ बेस्ट आंसर क्या होना चाहिए, तो बेस्ट आंसर ये है मूल्यांकन का कि विद्यार्थी की जरूरत क्या है, विद्यार्थियों की आवश्यकताएं क्या है, उनकी पहचान करना है और उसके अनुसार हमें बच्चे में सुधार करना है। ये सबसे बेस्ट लक्ष्य मूल्यांकन का होना चाहिए। तो ये अप्लाइड पर्सन ही होता है, अप्लाइड पर्सन ही होता है। तो चौथा प्रश्न आगे देखिए, बच्चे के विकास की व्यक्तिगत भिन्नताओं को किस पे प्रतिरूपित किया जा सकता है। जरूरत ही नहीं है मुझे बताने की, व्यक्तिगत भिन्नता टॉपिक में पहली चीज़ ये लिख रखी है और मैंने बार-बार आपको बताया है कि चाहे विकास की बात करें, चाहे बुद्धि की बात करें, चाहे व्यक्तिगत भिन्नताओं की बात करें, तीनों का एक ही सूत्र है, एच गुणा ई। तो आनुवांशिकता और पर्यावरण की पारस्परिकता पे इसको प्रतिरूपित किया जाता है, केवल ना आनुवांशिकता ना केवल पर्यावरण। तो बेस्ट आंसर क्या हो जाएगा, दोनों, यानी दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं, हमेशा याद रखना। जो मैं टेस्ट सीरीज शुरू कर रहा हूँ कल से, हो सकता है कुछ बच्चों को तकलीफें हो रही हैं ऐप में, मेरे साथ भी दिक्कत ये है कि मैं खुद का ऐप नहीं बना पा रहा हूँ। वैसे मैंने बना रखा है अपना ऐप क्लास प्लस पे और उस पर जल्दी मैं काम शुरू करूँगा, तो मुझे भी तो हो सकता है कुछ बच्चों की प्रॉब्लम्स आई हैं, कोई बात नहीं, आगे भविष्य में सुधारेंगे कि कई बच्चे कह रहे हैं ऐप डाउनलोड नहीं हुआ सर, ये नहीं हुआ, मेरे अकॉर्डिंग वो कर देंगे तो वो बेस्ट टेस्ट सीरीज होगी मेरी अब तक की। मैं उसमें एक एक चीज़ एक्सप्लेन करूँगा, हर एक चीज़ को याद रखना है, इससे भी बेटर। तो आप उसको ज़रूर देखना, जो समर्थ हैं बच्चे और जो नहीं समर्थ हैं उनको फ्री में भी मैं कोशिश करूँगा, ठीक है। आनुवंशिकता और पर्यावरण की पारस्परिकता, नौ नंबर का प्रश्न देखिए। एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा कि लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं है, पिता का एक कथन। खेल खेल रहा है बच्चा और रोहन रोने लगा, तो पिता क्या कर रहे हैं, अरे लड़कियां रोती हैं। देखो इसके पीछे लॉजिक देखिए, लड़कियां रोती हैं, तुम लड़की थोड़ी हो, तुम तो लड़के हो, और बॉयज़ कभी रोते थोड़ी हैं। मतलब ये धारणाएं हमारे प्राचीन लोगों की एक प्रकार से लिंग के प्रति रूढ़िबद्धता को व्यक्त करती है कि लड़कियां रोती हैं, लड़के कभी रोते नहीं हैं, लड़के तो बोल्ड होते हैं, वो रो नहीं सकते, केवल रोने का काम लड़कियों का है। जबकि आज उल्टा हो रहा है, आज लड़के रो रहे हैं, लड़कियाँ ज़्यादा <laughs> खुश हैं। तो मैं यही कहूँगा कि ये ऐसे जो स्टेटमेंट होते हैं वो लैंगिक रूढ़िवादिता दर्शाते हैं, और अपनी अवनी मनोविज्ञान में मैंने जेंडर रूढ़िवादिता के ऊपर प्रश्न डाल रखा है, ऑब्जेक्टिव किताब में सेम का सेम एग्जाम्पल मैंने डाल रखा है। तो ये दोनों किताबों का कोऑर्डिनेशन बना के पढ़ो, इनको बार बार पढ़ो। ये हार्ड इसलिए लगते हैं क्योंकि आज तक आपने ऐसा मैटर नहीं पढ़ा है, इससे बेटर आपको कुछ नहीं मिलेगा, याद रखना। तो लैंगिक रूढ़िवादिता हो, ऐसा कोई भी स्टेटमेंट जिसमें लड़का लड़की के खिलाफ ऐसी कोई बात हो तो वो क्या होती है, लैंगिक रूढ़िवादिता। ये सब किताब में। एक प्रगतिशील कक्षा, प्रोग्रेसिव एजुकेशन, मैंने आपको पहले भी कहा कि प्रगतिशील जो एजुकेशन है उसके ऊपर मैंने अपना जो व्यक्तिगत भिन्नता वाला टॉपिक है उसके अंतर्गत ये टॉपिक डाल रखा है। एक तो लैंगिक मुद्दे वाला, लैंगिक अलगाव, लैंगिक आकर्षण, लैंगिक ये सब, प्रगतिशील शिक्षा जॉन डीवी की जो अवधारणा है वो क्या है, तो इसमें मैंने पूरा डाल रखा है। प्रगतिशील शिक्षा क्या होती है, पूरी विशेषता मैंने डाल रखी है। एज इट इज जो भी प्रश्न आए प्रोग्रेसिव एजुकेशन पे वो सेम अपनी किताब से हैं। देखिए, एक विद्यार्थियों को उसके अकादमिक अंकों के आधार पर नामांकित करना चाहिए, गलत है, ऐसा कोई बात ही नहीं करता। अध्यापक को अटल पाठ्यक्रम का पालन, अटल मतलब फिक्स पाठ्यक्रम, लचीलापन नहीं हो, तो वो भी नेगेटिव हो गया। विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा में बल देना चाहिए, ये भी इसकी भी बात नहीं करता है। ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए, निश्चित रूप से इस बात की बात करता है। देखना, मैंने किताब में डाल रखा है कि इसके अंतर्गत जॉन डीवी ने कहा है कि जो बच्चा स्वयं करके सीखे, बच्चे के सामने चुनौतियाँ पेश की जाएँ, ठीक है, क्रियाशीलता, प्रेरणा का सिद्धांत इसने दिया है, ठीक है। तो इसमें कंप्लीटली मैंने उस चैप्टर में व्यक्तिगत भिन्नता के बाद जस्ट डाल रखा है, समावेशी शिक्षा, फिर बाल केंद्रित शिक्षा, फिर प्रगतिशील शिक्षा, उसमें आप देखना सेम एग्जाम्पल मिल जाएगा। तो बेस्ट आंसर क्या होगा, ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए, बच्चा खुद करके सीखे, खुद ज्ञान का निर्माण करे, ये प्रोग्रेसिव एजुकेशन है। आगे देखिए, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते हुए देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारे से, जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापक की योजना क्या होगी। मैंने कहा कि लेव वाइगोत्स्की कितना इंपॉर्टेंट है। देखो दो पर्सन वाइगोत्स्की पे आ गए, एक प्रकार से मान लो तीन पर्सन ही मान लो टोटल।
तो ये क्या अध्यापक की योजना क्या होगी? देखिए, अधिगम की प्रक्रिया में अर्थहीन होगी, be meaningless in process of learning, बच्चों को अधिगम के लिए अनुप्रेरित निष्प्रेरित, demotivate the children to learn, demotivate करेगी भी नेगेटिव है, अर्थहीन वाला ये भी नेगेटिव है। अधिगम के लिए पाठ आधारभूत संरचना, act as a scaffolding for learning, ठीक है। और चौथी है छात्रों में प्रत्याहार निकास प्रवृत्तियां पैदा करना, cause withdrawal tendency among students. देखिए, मैंने आपको पहले भी वाइगोत्स्की पढ़ाया और वहाँ एक सिंपल सा थ्योरी पढ़ाया था स्केफोल्डिंग। स्केफोल्डिंग में क्या होता है? स्केफोल्डिंग का मतलब ये होता है कि इसके अंतर्गत अपन बच्चे को हिंट देते हैं संवाद के माध्यम से। किसके माध्यम से? संवाद के माध्यम से जो बच्चे के अव्यवस्थित विचार हैं उसको एक दिशा देते हैं। तो एक प्रकार से अपन बच्चे को जो सपोर्ट करते हैं, यानी एक खोजपूर्ण जो प्रश्न कौशल होता था अपने बीएड के अंतर्गत, वही स्केफोल्डिंग है कि जो टीचर है वो बच्चे को छोटे छोटे संकेत देता है, छोटे छोटे हिंट देता है और उससे बच्चा जो है समस्या के वास्तविक समाधान तक पहुँच जाता है। ये स्केफोल्डिंग होता है। तो ये मैंने बहुत बार पहले भी बताया है और ये प्रश्न वहाँ से फिर से पूछा गया है। तो यहाँ उत्तर क्या हो जाएगा? स्केफोल्डिंग, तीन नंबर का उत्तर। बारह नंबर का प्रश्न देखिए, बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपको देखने की भी आवश्यकता नहीं है। ऑब्जेक्टिव जो किताब है, अपनी ऑब्जेक्टिव किताब के जो लास्ट के मैंने फैक्ट डाले हैं उन फैक्ट में इसका आंसर आपको मिल जाएगा। बहुत आराम से मैंने बढ़िया तरीके से इसको हाईलाइट करके डाला है कि बच्चे का जो समाजीकरण होता है उसमें हमेशा याद रखना पहली जो सीढ़ी होती है और सबसे पहला साधन होता है वो परिवार होता है और दूसरा जो होता है वो होता है विद्यालय। तो प्राथमिक जो कारक होता है वो क्या होगा? परिवार, और दूसरा कौन हो जाएगा? विद्यालय। तो यहाँ उत्तर क्या हो जाएगा? पहला परिवार, तो दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, परिवार समाजीकरण का प्राथमिक कारक है, विद्यालय द्वितीय कारक है। ये मैंने अपने ऑब्जेक्टिव वाली किताब में डाल रखा है, अवनी ऑब्जेक्टिव सेकंड एडिशन। तेरह नंबर का प्रश्न देखिए, बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है। मैंने पहले भी कहा था कि CTET में, चाहे REET में, एस्टेट में, सभी में हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत सबसे इंपॉर्टेंट है। इसको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना। तो हावर्ड गार्डनर ने जब अपने सिद्धांत फ्रेम्स ऑफ माइंड नामक पुस्तक में दिया था और इसमें उन्होंने बुद्धि के शुरुआत में सात प्रकार, फिर आठ प्रकार और वर्तमान में कितने प्रकार हैं? नौ प्रकार। तो ये नौ प्रकार किस बात की बात करते हैं? यही बात करते हैं कि हर व्यक्ति की जो बुद्धि है वो डिफरेंट है, ठीक है, अलग अलग बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएँ हैं। तो there are several forms of intelligence सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा, अन्य उत्तरों पर देखने की भी आवश्यकता नहीं है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? चौथा, बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं। लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के चरण को दर्शाता है। कोहलबर्ग मैंने यूट्यूब पे नहीं पढ़ा है, मैं पढ़ा दूंगा, और जिसने किताब पढ़ी है उसको पता है। देखिए, कोहलबर्ग ने छह अवस्थाएं बताई, तीन स्तर बताए, और जो दूसरा स्तर है परंपरागत, उसमें मैंने आपको लिखा रखा है अच्छा लड़का अच्छी लड़की की स्थिति, और मैंने दे रखा है कि बच्चा क्या करता है, दूसरों की प्रशंसा प्राप्त करने के लिए, दूसरों की स्वीकृति प्राप्त करने के लिए वो कार्य करना चाहता है ताकि उससे वो अच्छा गुड बॉय बोलें, गुड गर्ल बोले। तो ये स्थिति जो होती है वो कौन सी स्थिति की होती है? परंपरागत स्तर की, यानी प्रथागत, ठीक है। तो बीच वाला जो स्तर है तीसरे स्तर में, पहला दूसरा तीसरा, तो इस कौन सा हो जाएगा? अच्छा लड़का अच्छी लड़की नहीं स्वीकृति प्राप्त करना चाहता है, ये हो गया प्रथागत। ये किताब में पूरे डाल रखे हैं, एक एक चीज़ डाल रखी है।
जो पढ़ेगा साहब वो तीस में से तीस करेगा। विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? बहुत अच्छा प्रश्न है बाल विकास पे। और कल अपना जो टेस्ट है अपनी ऑनलाइन, उसमें भी पहला प्रश्न, पहला जो टॉपिक है यहीं से लिया गया है, बाल विकास के अर्थ, बाल विकास की स्थितियाँ, बाल विकास के सिद्धांत, वंशानुक्रम, वातावरण की भूमिका, जहाँ से तीन परसेंट रेट में आने हैं उन्हीं से तीन टेस्ट होगा कल वाला। देखिए विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? Development is a multi dimensional, विकास बहुआयामी होता है, निश्चित रूप से होता है, क्योंकि विकास के आठ आयाम मैंने किताब में डाल रखे हैं, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक, गामक, भाषात्मक विकास, ठीक है, नैतिक विकास। तो आठ आयाम होते हैं विकास के। सौंदर्यात्मक विकास, विकास की दर सभी संस्कृतियों में सभी के लिए समान होती है, कभी भी समान नहीं होगी, याद रखना। व्यक्तिगत भिन्नताओं का सिद्धांत यही कहता है कि विकास के दर दो जुड़वा बच्चों में भी अलग अलग होती है, तो संस्कृतियाँ तो बहुत बड़ी बात है साहब। विकास केवल विद्यालय में होने वाले अधिगम से होता है, development occurs only through learning that take place in school. विकास विद्यालय नहीं, विकास सब जगह होता है, घर में भी होता है, परिवार में, समाज में, सब जगह होता है। विद्यालय में केवल संज्ञानात्मक विकास को अपन परिभाषित कर सकते हैं। विकास केवल बाल्यावस्था के दौरान होता है, गलत बात है, विकास तो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। तो बहुत सामान्य सा प्रश्न है कि विकास क्या हो जाएगा, मल्टी डायमेंशनल, यानी विकास के आठ आयाम होते हैं, बहुत सारे आयाम होते हैं। तो बहुत सामान्य सा प्रश्न है और जिसने किताब पढ़ी है उसको पता है। नेक्स्ट देखिए, ले वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में महत्व पर बल देता है। वाइगोत्स्की सोचिए कितना इंपॉर्टेंट व्यक्ति है जिस पे इतने सारे प्रश्न आ रहे हैं। अब देखो वाइगोत्स्की मैंने यूट्यूब पे पूरा पढ़ा रखा है, इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से मैं बहुत सारी चीज़ें वाइगोत्स्की बता दूंगा। ले वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में, मतलब वाइगोत्स्की की एक एक चीज़ दोबारा मैं बता दूंगा, आपको लगे ना कि वाइगोत्स्की सर समझ में नहीं आया, मैं एक एक चीज़ हर चीज़ बता दूंगा पूरी वाइगोत्स्की की। वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक, देखो वाइगोत्स्की में हमें स्पेशली सामाजिक संदर्भ, सांस्कृतिक संदर्भ और उसका लैंग्वेज का जो संदर्भ है, तीन संदर्भ समझना है। तो किस पे बल देता है? तो सामाजिक सांस्कृतिक आ गया, और चीज़ों पे ध्यान नहीं देना, बहुत सिंपल सा। गुणारोपण की बातें नहीं कर, गुणारोपण की बात जो करता है पियाजे करता है, अभिप्रेरणा कहीं बातें नहीं करता, संतुलीकरण की बात पियाजे करता है। यहाँ किस पे बात करेगा? सांस्कृतिक उपकरणों की बात करेगा। तो मैंने कहा कि सामाजिक सांस्कृतिक शब्द कहीं भी आ जाए आपको वाइगोत्स्की करना, क्या करना है? वाइगोत्स्की। जीन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं के रूप में वर्णित करते हैं। किस रूप में वर्णित करते हैं? तो जीन पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को किस रूप में वर्णित किया है? स्कीमा, मनोवैज्ञानिक उपकरण, उद्दीपक अनुक्रिया संबंध, विकास का समीपस्थ क्षेत्र। तो सिंपल सी बात है, विकास का समीपस्थ क्षेत्र का कॉन्सेप्ट किसका है? वाइगोत्स्की का है। उद्दीपक अनुक्रिया संबंध की बात कौन करता है? थॉर्नडाइक स्किनर करते हैं। मनोवैज्ञानिक उपकरण साइकोलॉजिकल टूल्स की बात कहीं भी पियाजे नहीं करता, याद रखना। और स्कीमा मनोबंध की पियाजे बात करता है। स्कीमा एक प्रकार से संज्ञानात्मक संरचना है, एक प्रकार से ज्ञान का ढांचा है, ठीक है। दूसरों के प्रति व्यवहार कैसे करते हैं, सूचना संसाधन कैसे करते हैं, वो सब क्या कहलाती है? स्कीमा कहलाती है। तो स्कीमा को मैंने कंप्लीटली यूट्यूब पे समझाया हुआ है, देख लीजिएगा। स्कीमा मनोबंध किसने कहा है? जीन पियाजे।
सब प्रश्न अपनी किताब से हैं। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? अब देखो जीन पियाजे की चार अवस्थाएं मैंने पूरा यूट्यूब पे समझा रखा है। तो जीन पियाजे की कौन सी पूर्व संक्रियात्मक मतलब दो से सात वर्ष में कौन सी विशेषता पाई जाती है बताओ, देखते समझ में आ गया होगा आपके। देखो संरक्षण विशेषता होती है मूर्त संक्रियात्मक में, अमूर्त सोच होती है औपचारिक संक्रियात्मक में, विचार और सोच में केंद्रीकरण होता है दो से सात वर्ष में कि ये गिलास मतलब गिलास के एक ही पक्ष पे ध्यान देता है कि साहब ये गिलास में जो दो गिलासों में आप दूध लेके जाओगे तो लंबे वाले गिलास पे बच्चा ध्यान देगा, उसकी चौड़ाई पे ध्यान नहीं देगा, उसकी लंबाई पे ध्यान देगा। तो ये केंद्रीकरण की प्रवृत्ति होती है, यानी रिवर्सिबिलिटी नहीं पाई जाती बच्चे में। और परिकल्पनिक निगमनात्मक सोच, हाइपोथेसिस डिडक्टिव जो थिंकिंग होती है वो हमेशा याद रखना कहाँ होती है, औपचारिक संक्रियात्मक में। तो बहुत ईजी सा प्रश्न है और ऑलरेडी मैंने यूट्यूब पे भी करवा रखा, अपनी किताब में सेम मिल जाएगा आपको। तो तीसरा उत्तर जो है उसमें हो जाएगा केंद्रीकरण। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्नलिखित में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? देखो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अंतर्गत बहुत सारे रोगों को शामिल किया गया है, बीस से इक्कीस रोगों को शामिल किया गया है इसमें। तो कौन सी शब्दावली उपयुक्त है? तो पॉजिटिव लेना, छात्र जिसका अशक्त शरीर है, मंदित छात्र, विकलांग छात्र, छात्र जिसमें शारीरिक दिव्यांग दिव्यांगता है। तो इसके अकॉर्डिंग कौन सी शब्दावली उपयुक्त है? तो मेरे अकॉर्डिंग इनमें से तीन या चार में से उत्तर होना चाहिए। इसका मैं कंफर्म तो नहीं कह सकता, तीन और चार में से उत्तर होना चाहिए। विकलांग छात्र या छात्र इसमें शारीरिक दिव्यांगता है। लैंग्वेज के अकॉर्डिंग ज़्यादा बेटर चौथा लग रहा है और वैसे थर्ड भी इसमें हो सकता है। तो मेरे अकॉर्डिंग फोर्थ ज़्यादा सही है। बाकी देखो आंसर के हाथ में भी पता चलेगा क्या होता है। आगे देखिए, जन्म से किशोर अवस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? बहुत इजी सा प्रश्न है। जीन पियाजे की जो अवस्था है उसके अकॉर्डिंग पूछ लिया। अब sequence of development among children from birth to adolescence, तो कैसे होती है? तो जीन पियाजे की पहली अवस्था कौन सी होती है? संवेदीगामक होती है, ठीक है, फिर पूर्व संक्रियात्मक होती है, फिर मूर्त होती है, फिर अमूर्त होती है। तो यहाँ देख लो और देखने नहीं आंसर, सबसे पहले संवेदी देख लो, सेंसोरी, कॉन्क्रीट, मूर्त संक्रियात्मक, एब्स्ट्रैक्ट, अमूर्त। तो ये दो नंबर का उत्तर हो जाएगा। एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? तो एक प्रोग्रेसिव, देखो प्रोग्रेसिव एजुकेशन पे कितने सारे प्रश्न आ गए और पूरा का पूरा टॉपिक मैंने डाल रखा है, पूरा का पूरा डाल रखा है, ठीक है, व्यक्तिगत भिन्नता वाले टॉपिक में। तो बेस्ट आंसर क्या हो जाना चाहिए? देखो अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण, important for planning of the teaching learning process, yes important है। अधिगम की प्रक्रिया में बाधा, बाधा थोड़ी होगी, व्यक्तिगत भिन्नताएं पॉजिटिव होती हैं। अध्यापक के पक्ष पे असफलता, असफलता क्यों होगी, इसमें मतलब ही नहीं है। योग्यता आधारित समूह बनाने का मापदंड, योग्यता आधारित समूह तो मापदंड हम बना सकते हैं व्यक्तिगत भिन्नता का, लेकिन प्रगतिशील कक्षा में ये कॉन्सेप्ट अच्छा नहीं माना जाता है। तो बेस्ट जो होगा यहाँ पे क्या हो जाएगा उत्तर, हम important for planning for teaching learning process के अंतर्गत जो है ये इंपॉर्टेंट माना जाता है, देख लीजिएगा।
एक समावेशी कक्षा में जोर देना चाहिए। मैंने एक सौ चौंसठ के प्रश्न पे पूरा ये समावेशी शिक्षा, प्रगतिशील शिक्षा को अच्छे से अवनी मनोविज्ञान में डाल रखा है। ऑब्जेक्टिव में भी मैंने ऐसे प्रश्न खूब सारे डाल रखे हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और बहुत सामान्य रूप से बार बार आ रही हैं। समावेशी शिक्षा क्या होती है? एक ऐसा अधिगम वातावरण जहाँ पे प्रकृति, वर्ग, लिंग, विकलांगता, धर्म, संस्कृति, भाषा के आधार का विचार किए बिना सभी विद्यार्थियों को सभी प्रकार की शिक्षा में और मुख्य धारा में जोड़ना जो है और सभी प्रकार के उनको अवसर जो प्रदान करना वो समावेशी शिक्षा है। कंप्लीटली मैंने डाल रखा है। तो यहाँ जोर ही नहीं देना चाहिए, कौन सा उत्तर हो जाएगा? हर बच्चे को सामर्थ्य यानी उसकी व्यक्तिगत जो योग्यता है उसके अनुसार अधिकतम के अवसर प्रदान करना, ये समावेशी शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए और समान विद्यालयों में याद रखना। समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है? Problem solving abilities can be facilitated by. तो समस्या समाधान की योग्यता है उसको हम अच्छे से किस प्रकार से और अच्छा बढ़ा सकते हैं, याद रखना। तो पहला है विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा करना, डर तो मारता है याद रखना, भय तो रोकता है आदमी को, तो ये तो गलत है। लगातार अभ्यास और क्रियान्वयन पे जोर देना, ये एक प्रकार से है, कहीं ना कहीं सहायक हो सकता है, लेकिन इतना अच्छा भी नहीं है, क्योंकि अभ्यास जो है वो एक प्रकार से मंद जो अच्छे बच्चे हैं उनके लिए ज़्यादा फायदेमंद नहीं है, उससे वो परेशान हो जाएंगे, बोर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी ठीक है आंसर। तीसरा देखो, समस्याओं के हल हेतु अटल प्रक्रिया के इस्तेमाल को बढ़ावा देना। अटल मतलब फिक्स प्रोसेस, तो एक ही प्रकार के आप तरीकों अपना रहे हैं तो वो बढ़िया को नहीं होगा, याद रखियो। और चौथा है समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ा देना, एनालॉजिक। समरूपों का मतलब होता है जो को मैं अधिगम स्थानांतरण में एक सिद्धांत पढ़ाया हुआ है, समरूप तत्वों का सिद्धांत थॉर्नडाइक का। मतलब एक प्रकार से थॉर्नडाइक ये कहता है कि किसी विषय वस्तु को जब जहाँ दो तत्व समान होते हैं उनको जब कनेक्ट करके पढ़ाते हैं तो अधिगम स्थानांतरण जल्दी होता है। तो एक प्रकार से समस्या समाधान में भी ये चीज़ उपयोगी होती है। तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन भी सही लग रहा है और चौथा भी सही लग रहा है, लेकिन दोनों के अकॉर्डिंग जो बेटर देखेंगे तो ये चौथा ऑप्शन ज़्यादा सही है। तो चौथा उत्तर मेरे अकॉर्डिंग सही होना चाहिए। बाकी देखो आंसर की में क्या आता है। अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की ज़रूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए? लर्निंग डिसेबिलिटी पे मैंने पहले भी कहा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रेट के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे बच्चों के लिए अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए आपको ये समझना है। तो पहला है शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग। जटिल तो करोगे नहीं यार, इनके तो लचीलापन होना चाहिए सब कुछ, इनके लिए तो इनकी योग्यता के अनुसार बदल देना चाहिए। सर्वदर्शी सामग्री का इस्तेमाल करेंगे, संरचनात्मक शिक्षाशास्त्र उपागमों का इस्तेमाल करेंगे यानी कंस्ट्रक्टिव पेडालॉजिकल, व्यक्तिगत शिक्षा योजना बनाएंगे, ये भी बढ़िया है। लेकिन गलत कौन सा है? तो गलत कौन सा हो जाएगा? जटिल संरचनाओं का प्रयोग करना क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो पहला उत्तर सही है इसमें। सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? क्रिएटिविटी की पहचान का मैंने पहले भी कहा कि क्रिएटिव बच्चों में जरूर प्रश्न आएगा, रेट में भी आपको देखना है। तो क्रिएटिव बच्चों की पहचान में यहाँ सोचना भी नहीं है कौन सा आ जाएगा। अति सक्रियता नहीं, ये तो स्पेशली जो बाल अपराधी बच्चे हैं उनमें होता है। असतर्कता ये मंदबुद्धि बच्चे की विशेषता है। कम परिज्ञानता, बोधगम्यता लो कॉम्प्रिहेंशन, बोल नहीं पाते हैं, संप्रेषण नहीं कर पाते हैं, ये भी पिछड़े बालक मंदबुद्धि बालक की विशेषता है। अपसारी चिंतन, डाइवर्जेंट थिंकिंग, जिसको आप पार्श्व चिंतन कह दो, जिसको आप आउट ऑफ बॉक्स चिंतन कह दो, ठीक है, जिसको बहुविध चिंतन कह दो, ये मैंने चर्चा की है आप लोगों के साथ। तो यहाँ क्रिएटिविटी, ये सब अपनी किताब से हैं। विविध पृष्ठभूमि के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? अलग अलग पृष्ठभूमि का टाबर है, ठीक है ना, अलग अलग लर्नर हैं, अलग अलग मान लो कि अलग अलग जगह के बोलने वाले हैं कि भाई भरतपुर के बच्चे भी हैं, राजस्थान इसके भी बच्चे हैं, शेखावट के बच्चे भी हैं, उदयपुर मेवाड़ के भी बच्चे हैं, मारवाड़ के बच्चे हैं, या मान लीजिए कि मंद बुद्धि बच्चे भी हैं, औसत बुद्धि बच्चे भी हैं, तो अलग अलग बच्चे हैं। तो हमें क्या करना चाहिए टीचर को? ऐसे कथनों का इस्तेमाल करना चाहिए जो नकारात्मक रूढ़िबद्ध धारणाओं को मजबूत करे, नहीं। विविधता संबंधी मुद्दों पर बातचीत टालनी चाहिए, टालनी क्यों चाहिए, बात करनी चाहिए, ये भी गलत है। विविध विन्यासों से उदाहरण देना चाहिए, draw examples from diverse settings, ये बेस्ट है। और चौथा है सभी के लिए मानकीकृत आकलनों का, यानी अलग अलग टाबर हैं और सबके लिए एक ही प्रकार को टेस्ट को प्रयोग करोगा तो ये भी बेकार है। तो चौथो भी गलत है, दूसरों भी गलत है, तीसरों भी गलत है। बेस्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? विविध विन्यासों से अलग अलग पृष्ठभूमि से अलग अलग प्रकार के विभिन्न प्रकार के उनके जीवन से जुड़े हुए उदाहरणों से उनको यदि हम समझाते हैं तो ज़्यादा बेस्ट होगा। तो तीसरा उत्तर हो जाएगा। एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, क्योंकि देखो एक प्रश्न पहले भी ऐसे CTET में पूछे गए हैं कि एक बच्चा सीखने दौरान त्रुटि करता, त्रुटियां अधिगम का एक भाग होती हैं, हमेशा याद रखना। त्रुटियां क्या होती हैं? अधिगम का भाग है, सीखने में मदद करती हैं, याद रखना। इनसे हमें बच्चों के लेवल का पता चलता है कि बच्चे कैसे सीखते हैं। ये प्रश्न पहले भी एक आया हुआ है। तो ये देखना, अधिगम केवल त्रुटियों के शोधन पर निर्भर करता है, नहीं। इसके आधार पर दंड की मात्रा गलत। त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है, ठीक है, मतलब पता चल जाएगा कि भाई गलती कहाँ हुई तो हमें और क्या पढ़ाना चाहिए। तो एक शिक्षिका के संदर्भ में, मतलब टीचिंग के संदर्भ में प्रश्न पूछ रहा है, तो टीचिंग के संदर्भ में मेरे लिए त्रुटियों का क्या फ़ायदा होगा आपकी गलतियों का, तो मुझे ये पता चलना चाहिए कि बच्चों ने यहाँ गलती की, इसका मतलब मुझे अब इस तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए। तो अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है, यानी मुझे अधिगम को और अच्छा प्रभावशाली बनाने के लिए मदद करेंगे त्रुटियाँ। इसके आधार पर ज़्यादा त्रुटियां करने वाले छात्रों को अन्य छात्रों से अलग कर सकती है, गलत है, इससे बच्चों में हीनता की भावना आती है। तो बेस्ट उत्तर कौन सा हो जाएगा? तीसरा। अधिगम के अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? Motivation to learn can be sustained by, यंत्रवत याद करके कभी भी नहीं होगा। अधिगम की अभिप्रेरणा है सीखने की भूमिका में मैंने बिंदु डाल रखा है, ये कभी भी रटने में बल नहीं देना चाहिए, रट्टा हुआ जल्दी भूल जाते हो। बच्चों को दंड कभी नहीं देना, नेगेटिव उत्तर तो Psychology में देना ही नहीं है कभी भी, याद रखियो। प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्य में बल देना, मतलब focusing on mastery oriented goals, ठीक है, अच्छा है। बच्चों को बहुत आसान क्रियाकलाप देकर। अब देखो ये दोनों तीन और चार दोनों में समानता लग रही है, लेकिन आसान शब्द दे दिया ना, आसान जो चीज़ें होती हैं उनसे बच्चा जल्दी भूलता है, लेकिन जब बच्चे के सामने चुनौतियाँ पेश की जाएंगी, कठिनाइयाँ पेश की जाएंगी, ठीक है, तो बच्चा उनको जल्दी सीखता, लंबे समय तक याद रहता। तो ज़्यादा बेस्ट क्या हो जाएगा, प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पे जोर देना, यानी मास्टरी ओरिएंटेड जो गोल्स हैं और जहाँ बच्चा यदि फोकस करता है तो ज़्यादा motivation लंबे समय तक बना रहेगा। शर्मिंदगी क्या है? देखो शर्मिंदगी, ईर्ष्या, क्रोध, भय एंड नकारात्मक संवेग हुए हैं। और जो संवेगात्मक विकास है वहाँ पे मैंने एक बिंदु डाल रखा है, नई वाली किताब आ रही है उसमें तो बहुत बड़ा बिंदु मैं डाल रहा हूँ, 1st Grade वाली जो किताब आ रही है, क्योंकि उसमें बहुत शानदार मैटर मैंने कलेक्ट किया है, वो थोड़ा सा टाइम लग रहा है उस किताब को निकालने में। तो ये नेगेटिव संवेग होते हैं, तो ये संज्ञान, संवेग और संज्ञान एक दूसरे को हमेशा प्रभावित करते हैं, याद रखना, एक दूसरे में सन्निहित होते हैं। तो ये देखो शर्मिंदगी का संज्ञान से कोई संबंध नहीं है तो गलत हो गया भी, तो है संबंध। तो के भाव, शर्मिंदगी के भाव को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में बारंबार पैदा करना चाहिए, गलत है। इसे नेगेटिव मतलब सेम फील, फील होना, सेम फील होना अच्छा थोड़ी होता है। संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, निश्चित रूप से पड़ सकता है। सेम फीलिंग मतलब खुद के अंदर ही फीलिंग आ जाए, यार मैं तो कमज़ोर बच्चा हूँ, मैं तो कर ही नहीं सकता, मेरे तो ये चीज़ नहीं आती, इस पेपर में मेरे तो बीस परसेंट ही सही हुए हैं। तो जब सेम आ गया ना आपके अंदर सेम फीलिंग, तो आप कर ही नहीं पाओगे, तो नेगेटिव हो जाएगा आपके मानसिक विकास पे। तो उत्तर क्या हो जाएगा इसमें, तीसरे नंबर का हो जाएगा, चौथा भी सही नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये नेगेटिव फीलिंग्स है, नेगेटिव संवेग है। अंतिम प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? सबसे बढ़िया माध्यम कौन सा है? Effective model of teaching learning. अनुकरण, नकल और दोहराना। तो अनुकरण, नकल, दोहराना तो जो सामान्य बच्चे होते हैं उनके लिए उपयोगी होता है, मंदबुद्धि बच्चों के लिए उपयोगी होता है, अच्छे बच्चों के लिए, इंटेलिजेंट बच्चों के लिए उपयोगी नहीं होता। विषय वस्तु को यंत्रवत रटना गलत है। संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना और बिना विश्लेषण के अवलोकन करना, बाकी सब में आपको लग रहा है कि नेगेटिव है, लेकिन जहाँ बेस्ट की बात करेंगे तो क्या करेंगे, exploration of relationship between concept. जहाँ अपन संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजते हैं, अन्वेषण की प्रक्रिया को अपनाते हैं, सबसे बेस्ट माध्यम होता है, क्योंकि इससे लंबे समय तक बच्चा याद रखता है। तो ये था आपका लेवल फर्स्ट का पेपर। मुझे लगता है कि आपको निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा और आप लोगों ने जो मुझे रिस्पांस दिया कि सर तीस परसेंट, उनतीस परसेंट, ये मेरे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है कि मेरे किताब से या मेरे से आपको फ़ायदा हो रहा है। तो बहुत बहुत धन्यवाद।